अतीक अहमद के बेटे असद अहमद का Encounter कर दिया यूपी पुलिस ने, यूपी पुलिस की एसटीएफ ने Encounter कर दिया कल के दिन उसका। और बहुत सारे लोग इसका समर्थन कर रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं। लेकिन कुछ लोगों को मैंने देखा, जैसे समाजवादी पार्टी के नेता और और भी बहुत सारे नेता, एआईएमआईएम के नेता इसका विरोध कर रहे हैं, कुछ पत्रकार भी इसका विरोध कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि ऐसा Encounter नहीं करना चाहिए था, अगर ये Encounter फर्जी निकला तो ये होगा वो होगा। तो मैं उन लोगों से सीधा सा कहना चाहता हूँ, देखो जो अतीक अहमद है और जो असद अहमद है, असद अहमद की बात पहले कर लेते हैं। इसने दो पुलिस वालों को मारा था, एक गवाह को मारा था, और इसके साथ साथ जो अतीक अहमद है इस पे तिरपन केसेस चल रहे हैं अभी, कुछ हत्याओं के केस हैं, कुछ मर्डर केस हैं, बहुत सारे केस चल रहे हैं इसके ऊपर। अतीक अहमद के बेटे असद अहमद का जो Encounter हुआ है, इससे सीधा सा एक मैसेज गया है जितने भी गैंगस्टर लोग एक्टिव हैं उत्तर प्रदेश में कि भाई अगर कुछ भी करोगे, इधर उधर उंगली करोगे, किसी का मर्डर करोगे तो सीधा Encounter कर देंगे। एक सीधा सा मैसेज उन लोगों पे भेजा है जो लोग मर्डर करते हैं, हत्या करते हैं, शूटर लोग, उन सभी को एक मैसेज भेजा है यूपी की एसटीएफ ने, यूपी की पुलिस ने, यूपी की सरकार ने कि अगर ऐसा कुछ करोगे तो Encounter कर देंगे। मेरे हिसाब से कुछ केसेस में ऐसा सरकार को अपने विवेक के अनुसार करना भी चाहिए, क्योंकि अतीक अहमद वाले केस में अगर अतीक अहमद को कितनी भी सज़ा मिल जाए वो मायने रखता ही नहीं है, मायने रखता है अतीक अहमद का रुतबा। अतीक अहमद का वो जो डर है, जिससे जनता डरती है उससे, उसका जो वो गुंडागर्दी वाला रुतबा होता है, उसे ख़त्म करने की ज़रूरत है। और यूपी की पुलिस ने उसे पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है। इससे पहले कुछ लोग कह रहे थे कि अतीक अहमद की गाड़ी पलटेगी, लेकिन किसी को पता नहीं था कि इस बार बाइक पलट जाएगी और अतीक अहमद का बेटा मारा जाएगा। अतीक अहमद और उसके बेटे असद अहमद और उसके पूरे गैंग का जो डर था उसे मिट्टी में मिला के रख दिया है यूपी पुलिस ने। अब अतीक अहमद को सज़ा मिले चाहे ना मिले, चाहे दस साल की सज़ा मिले, पंद्रह साल की मिले, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अतीक अहमद का नाम सुन के जो पहले लोगों को डर लगता था, अब वो डर की वैल्यू हो गई है जीरो। अब कुछ लोग यहाँ पे कह देते हैं कि Encounter ऐसे नहीं करना चाहिए, हो सकता है इसके पीछे किसी और की साजिश हो, हो सकता है कोई नेता मिला हुआ हो और इसको मरवा दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन जिस पत्रकार को अतीक अहमद के बेटे ने मारा था उसकी फ़ोटो साफ-साफ यहाँ पे नज़र आ रही है। अतीक अहमद का बेटा साफ-साफ मारते हुए सीसीटीवी फुटेज में दिखाई दे रहा है। और मुझे इस बात की खुशी है कि अतीक अहमद का जो डर है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अगर इसी तरीके से माफियाओं का खात्मा होता रहा पूरे उत्तर प्रदेश में तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले दो तीन साल या आने वाले इलेक्शन तक यूपी में माफिया की संख्या हो जाएगी ज़ीरो, यानी कि शून्य। और ये यूपी की जनता के लिए सबसे बेस्ट है। अब आप लोग इस बारे में क्या सोचते हो मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं।